तो नमस्कार दोस्तों, मैं नाम रुद्रा, आप देखा RP Information. दोस्तों PUBG mobile and Battlegrounds mobile India के 1.6 अपडेट के अंदर आपको एक न्यू ऑप्शन देखने को मिला होगा। तो इस ऑप्शन से बेसिकली आप प्रोन एंड क्राउच बटन को एक साथ ला सकते हो। तो कैसे आप इस ऑप्शन को एनेबल कर सकते हो एंड कैसे इसका फायदा उठा सकते हो, इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो का पूरा एंड तक देखो, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। वीडियो अगर अच्छा लगे ज़रूर से एक लाइक कर देना वीडियो को। तो चलिए ज़्यादा देर न करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो अभी तक हमें दो सेपरेट बटन देखने को मिलता था, एक प्रोन का, दूसरा क्राउच का। एंड अभी तक हमारे पास कोई ऐसा ऑप्शन नहीं था जहां से हम लोग इन दोनों बटन को एक साथ ला पाए। पर 1.6 अपडेट के अंदर आपको एक ऐसा ही ऑप्शन दिया गया है ताकि आप प्रोन एंड क्राउच दोनों एक ही बटन से कर पाओ। एंड ये जो फीचर है ये हमें पहले देखने को मिला था सीओडी के अंदर। अगर आप खेलते हो कॉड मोबाइल तो आपको पता होगा कि वहाँ पर भी प्रोन बटन नहीं है। तो जैसे कि देख सकते हो आपको सिंपली बेसिक सेटिंग के अंदर चले आना है। एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा merging crouching and laying prone. तो ये जो फीचर है इसको आपको एनेबल कर देना है। तो देख सकते हो हमारे स्क्रीन के ऊपर फिलहाल एक ही बटन है जो कि क्राउच का बटन है। तो एक बार टैप करने से आप क्राउच कर सकते हो एंड जब आप इसको होल्ड करके रखोगे तो आप प्रोन हो जाओगे। तो बेसिकली एक ही बटन से आप प्रोन एंड क्राउच को कंट्रोल कर सकते हो। अभी से देख सकते हो मैंने होल्ड करके रखा तो मैं प्रोन हो गया एंड जब मैं टैप टैप करते जा रहा हूँ तो ये क्राउच हो रहा है। तो ये फीचर उन लोगों के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है जिनका फ़ोन का स्क्रीन का साइज़ थोड़ा छोटा है एंड जगह नहीं है बटन रखने का, तो उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद फीचर है क्योंकि आपको दो अलग अलग बटन देखने को नहीं मिलेगा, एक ही बटन के अंदर आप दो बटन का फ़ायदा उठा सकते हो। तो ये काफ़ी बढ़िया फीचर है उन लोगों के लिए। बाकी मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मैं अभी आदत सी हो गई है प्रोन एंड क्राउच अलग अलग टैप करके। तो आपको क्या लगता है ये फीचर आने से क्या आपका गेम इंप्रूव होगा या नहीं, नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना। अगर आप सही तरीके से इसको प्रैक्टिस करते हो तो आपका गेम इंप्रूव हो सकता है क्योंकि एक ही बटन से आप बहुत ही फास्ट अपना रिफ्लेक्स को इंप्रूव कर सकते हो। तो यही था ओवरऑल फीचर। कैसा लगा आपको ये न्यू फीचर नीचे कमेंट पे ज़रूर बताना। एंड यही था एक छोटा सा इन्फॉर्मेटिव वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करना, शेयर करना वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो डेली इन्फॉर्मेटिव इसके ऊपर वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको क्लिक करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मेरा मिस ना करो। तो चलिए फिर मुलाकात होगा और एक नया वीडियो के साथ। तो चलते हैं, हैव अ नाइस डे।